राजस्थान में विधानसभा की 200 सीटों के लिए 25 नवंबर को वोटिंग होनी है। हर बार की तरह इस बार भी राजस्थान में मुख्य मुकाबला कांग्रेस और बीजेपी के बीच ही माना जा रहा है। चुनावी समर के लिए बीजेपी ने अब तक 124 और कांग्रेस ने 76 सीटों के लिए उम्मीदवार घोषित कर दिए हैं। वहीं दोनों ही पार्टियों ने अपने अपने स्टार प्रचारकों को भी मैदान में उतार दिया है। कांग्रेस की स्टार प्रचारक प्रियंका गांधी वाड्रा पिछले एक हफ्ते में ही दो चुनावी रैलियां कर चुकी हैं, जबकि एक रैली उन्होंने एक महीने पहले की थी। खास बात यह है कि ये सभी रैलियां पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट के प्रभाव वाले क्षेत्रों में ही हुई हैं। यही वजह है कि अशोक गहलोत और पायलट गुट के नेताओं में प्रचार के मामले में कौन बाजी मारेगा, इसे लेकर होड़ मच गई है। जानकारों की माने तो राजस्थान में सचिन पायलट को प्रियंका गांधी का करीबी नेता माना जाता है। वहीं गहलोत सोनिया गांधी और राहुल गांधी के करीबी माने जाते हैं। बुधवार 25 अक्टूबर को प्रियंका गांधी वाड्रा ने झुंझुनू जिले के अरड़ावता में चुनावी रैली को संबोधित किया। इससे पहले उनकी दो रैलियां दौसा और टोंक जिले में हुई। वहीं दूसरी तरफ चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के बाद से अब तक राहुल गांधी की एक भी रैली राजस्थान में नहीं हुई है। कांग्रेस के नेताओं के मुताबिक राजस्थान के उम्मीदवारों में प्रियंका गांधी की बतौर प्रचारक मांग ज्यादा है। कांग्रेस सूत्रों का दावा है कि हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक में राहुल गांधी के बजाय प्रियंका गांधी ने अपना चुनाव कैंपेन चलाया था और इसी वजह से कांग्रेस दोनों जगह पर जीती थी। इसलिए अब राजस्थान में भी प्रियंका गांधी को मैदान में उतारा जा रहा है। बुधवार को झुंझुनू में जहां प्रियंका की रैली हुई, वहां से सचिन पायलट के करीबी नेता और मंत्री विजेंद्र ओला कांग्रेस प्रत्याशी हैं। प्रियंका गांधी की पिछले पांच दिन में राजस्थान में यह दूसरी चुनावी रैली थी। इससे पहले प्रियंका गांधी ने 20 अक्टूबर को दौसा जिले के सिकराय में एक रैली की थी। दौसा से सचिन पायलट सांसद रह चुके हैं और पूरा दौसा जिला पायलट के प्रभाव क्षेत्र वाला इलाका माना जाता है। यहां से कांग्रेस सरकार में मंत्री ममता भूपेश विधायक हैं। इससे पहले पिछले महीने प्रियंका गांधी ने टोंक के निवाई में एक रैली की थी। टोंक वर्तमान में सचिन पायलट का निर्वाचन क्षेत्र है। पायलट टोंक से विधायक हैं और इस बार कांग्रेस के प्रत्याशी हैं। वहीं टोंक निवाई सीट से सचिन पायलट के करीबी प्रशांत बैरवा विधायक हैं। मतलब ये है कि अभी तक प्रियंका की तीन रैलियां हुई हैं और तीनों में ही सचिन पायलट के प्रभाव वाले क्षेत्रों का दबदबा रहा है। आपको बता दें कि गहलोत और पायलट के बीच सत्ता संघर्ष के दौरान भी प्रियंका गांधी का समर्थन पायलट को ही रहा था। पिछले साल सितंबर में गहलोत को हटाकर पायलट को सीएम बनाने का प्लान भी प्रियंका गांधी का ही था। इसलिए प्रियंका गांधी बुधवार को भी झुंझुनू की रैली में ये इशारा करना नहीं भूली कि गहलोत अनुभवी नेता हैं, उन्होंने काम किया है, लेकिन पायलट नौजवानों के नेता है। इससे पहले दौसा की रैली में भी प्रियंका ने पायलट को नौजवानों के भविष्य का नेता बताया था।
कांग्रेस के नेताओं का कहना है कि पार्टी के उम्मीदवार प्रियंका की ज्यादा से ज्यादा रैलियां चाहते हैं। जानकारों की माने तो सचिन पायलट गुट मजबूत सीटों पर प्रियंका गांधी की अधिक रैलियां करवाता है तो चुनाव नतीजों के बाद जब राहुल प्रियंका की रैलियों के दौरे का असर जीत के आंकड़ों से मापा जाएगा तो ऐसे में मजबूत सीटों का प्रचार में प्रियंका गांधी भारी रह सकती हैं। कांग्रेस के नेता तर्क दे रहे हैं कि प्रियंका गांधी ने हिमाचल और कर्नाटक में प्रचार किया तो कांग्रेस चुनाव जीती थी। बता दें कि राजस्थान में पिछले 30 सालों से सत्ता परिवर्तन का रिवाज रहा है, लेकिन इस बार ashok gehlot को अपने लोक लुभावन वादों के चलते सत्ता में वापसी का भरोसा है। उधर बीजेपी को उम्मीद है कि राजस्थान अपनी 30 सालों से चली आ रही रिवायत को दोहराएगा और सत्ता का सिंहासन इस बार उनके पास रहेगा। Team news nation.